नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, कल रात जो है नॉर्वे चेस का ब्लिट्स टूर्नामेंट खेला गया। ये ट्रेडिशनल टूर्नामेंट होता है नॉर्वे क्लासिकल के पहले हमेशा से जो है वो खेला जाता है और इसमें Viswanathan Anand जी ने कल वो काम किया जिसके लिए शतरंज प्रेमी जो है उनके जो प्रशंसक हैं लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे। काफ़ी वक्त हो गया था। Magnus Carlsen को हराया ब्लिट्ज मुकाबले में Viswanathan Anand जी ने। मैच काफ़ी रोमांचक था, उतार चढ़ाव भरा था, कभी इस तरफ झुक रहा था, कभी उस तरफ झुक रहा था। कैसे आनंद जी ने जीता वो भी आपको बताएंगे। और आपको बता दें कि जो पॉइंट टेबल क्या है, देखिए Viswanathan Anand जी संयुक्त तीसरे स्थान पर रहे। एक्चुअली अनीश गिरी से चूंकि वो हारे थे तो वो भी मैच जीत रहे थे एक्चुअली पूरी तरह से, तो टाई ब्रेक में वो एक प्रकार से चौथे स्थान पर रहे। लेकिन आप देखिए कि उनके पीछे मामेदरोव हैं, आर्यन तारी, मक्सिम लाकरेव, टोपोलो, वोंग हाउ और रजबो जो है वो हैं। तो इसका मतलब है आप देखिए कि अभी भी जो है वो टाइगर में आग जो है बाकी है। साथ ही साथ मैं आपको दिखाऊंगा वो अंतिम मोमेंट जब Magnus Carlsen ने कैसे जो है मैच को रिज़ाइन किया। तो उसके लिए हम जो है सीधा आपको लेकर के चलेंगे, जो इनका ट्विटर अकाउंट है सीधा उस पर लेके चलेंगे और आप देखोगे ट्विटर अकाउंट पर जो है आ, कैसे वो मोमेंट आया। यहाँ पर आप देखिए जब आनंद जी ने जो है मैच जीता और कार्लसन का एक्चुअली में यहाँ पर क्या हुआ और इस तरीके से जो है रिज़ाइन यहाँ पर कार्लसन ने को करना पड़ा। तो ये आ, वो मोमेंट था जो कि हमने देखा कि ट्विटर पर जो है नॉर्वे चेस ने जारी किया। अब देखिए सीधे चलते हैं मुकाबले में क्या कुछ हुआ मैच पे। Viswanathan Anand जी यहाँ पर सफ़ेद मोहरों से खेल रहे थे। शुरुआत हुई ई फोर, कार्लसन ने खेला G six, D four, D six. यहाँ पर पिक डिफेंस जो है वो खेला गया और यहाँ पर आनंद जी आप देखेंगे bishop G seven, bishop E three और ए सिक्स करते हैं यहाँ पर Magnus Carlsen और यहाँ पर Viswanathan Anand जी खेलते हैं एच फोर। ये जो एच फोर खेला जा रहा है इससे आप बिल्कुल समझ सकते हो कि किस तरह से वो जो युवा खिलाड़ियों के साथ इस समय ट्रेनिंग कर रहे हैं वो यहाँ पर नज़र आ रहा है कि जो अप्रोच है Viswanathan Anand जी का एक बार फिर से अग्रेसिव हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए आगे क्या हुआ match, knight F six, F three और यहाँ पर आया B five, queen D two, यहाँ पर तैयारी लॉन्ग कैसल करने की और यहाँ पर Magnus Carlsen खेलते हैं एच फाइव ताकि कभी फ्यूचर में जो एच फाइव है उसको वाइट की तरफ से आने से रोका जाए। नाइट एच थ्री, अब ये जो एच थ्री का स्क्वायर है एच थ्री का, इसको बहुत ही अच्छे से इस्तेमाल करते हैं नाइट के लिए। और बाद में आप देखोगे अब ये जो नाइट है ये जब नाइट जी फाइव जाएगा या एफ फोर जाएगा तो वो यहाँ पर काफ़ी परेशान कर सकता है ब्लैक को। तो ब्लैक यहाँ पे खेलता है बिशप इंटू एच थ्री, मतलब Magnus Carlsen, और अब यहाँ पर rook into H three, knight B D seven और लॉन्ग कैसल। अब इसके साथ ही ये सुनिश्चित हो गया था कि कार्लसन के सामने एक चुनौती है कि क्या वो यहाँ पर शॉर्ट कैसल करना स्वीकार करेंगे और कंटिन्यू जो है क्वीन साइड से अटैक करेंगे जहाँ पर Viswanathan Anand जी का किंग है। जो अपोजिट अपोजिट कैसल जब भी होता है तो इस तरह का रोमांचक स्थिति जो है वो बनता है। ओके, सबसे पहले यहाँ पर Magnus Carlsen ने खेला क्वीन सी एट, या कि उनका अप्रोच बिल्कुल क्लियर था अभी कि फ़िलहाल तो वो सी फाइव ला रहे हैं। एक तो इनडायरेक्टली जी फोर का स्क्वायर को भी पकड़ा हुआ है ठीक है, तो किंग बी वन खेला Viswanathan Anand जी ने और अब यहाँ पर कार्लसन खेलते हैं सी फाइव। इससे पहले जो भी मैचेस हुए हैं <coughs> वो हमने देखा है कि उस पर नाइट बी सिक्स एक मूव जो है वो खेला गया है इससे पहले जो भी मैचेस हुए हैं, या फिर रुक बी एट खेला गया था। तो मतलब सी फाइव इसके पहले जो है वो नहीं खेला गया, तो सी फाइव वैसे भी नॉवेल्टी थी इस पोजीशन पे। ओके, Anand जी ने यहाँ पे मूव खेला और D into C five, knight into C five यहाँ पर Magnus Carlsen का आता है और नाउ नाइट ई टू। अब Anand जी जो अपने जो नाइट है वो सी थ्री पे बेसिकली जो है उसको जो है एक अग्रेसिव मोड पर ले जाना चाहते हैं और दूसरा अगर ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर तो जैसे सी थ्री जैसे मूव जो है वो आप खेल सकते हो ताकि आपके ऊपर आक्रमण एकदम से ना आए। कासल, और अब यहाँ पर Anand जी ने खेला बिशप एच सिक्स। अब आइडिया इस डार्क कलर के बिशप को एक्सचेंज करने का और डार्क कलर की वीकनेस का थोड़ा सा फ़ायदा उठाने का, जिसमें अभी आपको आगे देखेगा अभी जब गेम हुआ। यहाँ पर कार्लसन ने कंटिन्यू किया ए फाइव, यहाँ तक मैच मतलब बैलेंस बना हुआ था। Bishop into G seven, king into G seven और अब Anand जी ने खेला यहाँ पर नाइट जी थ्री। अब ये क्लियर था कि फ्यूचर में हो सकता है कि ये जो नाइट है वो डी फोर पे जाए और फिर उसके बाद एफ फाइव पे जाए और ये जो एच सिक्स का स्क्वायर है इसको टारगेट करने की कोशिश की जाए, और वही प्लान दिखा भी। ओके, यहाँ पर बी फोर किया Magnus Carlsen ने, तो अब यहाँ पर नाइट डी फोर वही प्लान है, नाइट एफ फाइव और क्वीन एच सिक्स और क्वीन जी सेवन चेकमेट। मतलब कि आ, बड़ा सिंपल सा प्लान है कि अगर आप यहाँ पर कोई गलती कर दो जैसे कि ए फोर खेल दो तो नाइट एफ फाइव चेक है, या तो क्वीन से मारना पड़ेगा, और अगर आपने यहाँ पर किंग को हटे तो ये क्वीन की एंट्री जो है यहाँ तक हो रही है। तो अल्टीमेटली यहाँ पर जो है नाइट सी ई फोर मारा उन्होंने और क्वीन पर अटैक किया और विद द चेक आ रहा है यहाँ पर, और एफ फाइव के स्क्वायर पर आप पॉन नहीं है। So F into E four, knight into E four, तो यहाँ पर नाइट सेक्रीफाइस दिया Magnus Carlsen ने गेम को इंटरेस्टिंग बनाते हुए। और ये पूरी तरह से नाइट सेक्रीफाइस भी नहीं था क्योंकि क्वीन ई थ्री के बाद यहाँ पर नाइट इंटू जी थ्री जो है मिल जाता है, मतलब रुक और दो पॉन मिले उनको दो नाइट दे करके, जो कि एक अच्छा परफेक्ट सेक मुझे लगता है। क्वीन इंटू जी थ्री और इसके बाद क्वीन जी फोर। अब देखने में ऐसा लग रहा था कि ये तो एक्सचेंज हो जाएगा और उसके बाद इतना कंफर्टेबल नहीं है वाइट, लेकिन Anand जी ने इसके बाद क्या किया कि उन्होंने क्वीन एक्सचेंज नहीं किया। ऐसे कई मौके आए जब वो लगातार क्वीन एक्सचेंज को अवॉइड कर रहे थे। क्वीन ई वन, रुक सी एट लेकर के आए यहाँ पे कार्लसन। सो नाउ सबसे पहले स्पॉन को सिक्योर किया, जी थ्री, रुक ई फाइव, तो बिशप ई टू, क्वीन पर अटैक, क्वीन ई फोर, तो Anand जी ने खेला queen D two, rook E five, so now bishop F three, और यहाँ पर एक बार फिर से क्वीन एक्सचेंज ऑफर किया Magnus Carlsen ने। Anand जी ने यहाँ पे खेला क्वीन जी टू। कार्लसन खेलते हैं ए फोर, अब Anand जी खेलते हैं knight C six, okay, rook F five. हालांकि ये कहा जा रहा था कि एनालिसिस में कि अगर ये ए फोर खेलने से पहले रुक सी एट खेल दें तो ये जो नाइट है ये शायद उतना एक्टिवेट नहीं हो पाता और परेशानी बनी रहती।
लेकिन कार्लसन ने यहाँ पे जब ए फोर किया तो आनंद जी ने फ़ायदा उठाया, नाइट सी सिक्स खेला। कार्लसन ने खेला रुक एफ फाइव, एफ थ्री के बिशप पर अटैक किया, सो रुक डी थ्री करके बचाया यहाँ पर, क्वीन ई वन। अच्छा, इस पोजीशन पे आनंद जी को क्लियर हो गया था कि शायद अब ये मैच अगर ड्रॉ भी होता है तो कोई बुराई नहीं, तो आनंद जी ने रुक डी थ्री खेला और रुक ई फाइव, यहाँ पर आनंद जी ने rook E three, queen E three और rook D three. And now यहाँ पर Magnus Carlsen ने चाल जो है अपनी बदल दी और क्वीन सी फाइव चले गए, जो कि नेचुरल भी है क्योंकि ज़्यादा पोजीशन सॉलिड लग रहा था। लेकिन ऐसा नहीं था कि सब कुछ आसान था, क्योंकि बदले में यहाँ पर ई सेवन का पॉन देना पड़ा, knight into E seven, rook E five और नाइट डी फाइव, और रुक ई वन चेक आया यहाँ पर। और अब आनंद जी खेलते हैं bishop D one, rook F E eight. Carlsen बहुत ही अच्छी स्थिति में थे। यहाँ पर आनंद जी को क्वीन एफ थ्री खेलना था बैलेंस बनाए रखने के लिए। बैलेंस बना रहता है, ये गेम जा नहीं सकता क्योंकि एक रुक के बदले में बिशप और नाइट है और एक पॉन ई सेवन का मिलने की वजह से ऑलरेडी पोजीशन बैलेंस हो चुका था। लेकिन यहाँ पर आनंद जी ने ब्लंडर कर दिया क्वीन डी टू। और अब आपकी बारी है, पॉज कीजिए और सोचिए कि ऐसा क्या हो रहा था कि ये गेम यहीं पे ख़त्म हो रहा था। एक्चुअली मैं यहाँ पे कार्लसन की तरफ से चाल आ रही थी जो कि टाइम प्रेशर में, क्योंकि ब्लिट्स का मैच था, टाइम प्रेशर में Magnus Carlsen ने नहीं खेली या नहीं दिखी, वो थी क्वीन जी वन। अब क्या प्रॉब्लम क्या है कि rook into D one forcefully आ रहा है और आप कुछ नहीं कर सकते। जैसे कि आप यहाँ पे कुछ भी खेलेंगे, for example knight into B four, so rook D one, queen D one और रुक ई वन जो है वो आ रहा है, तो वो अनस्टॉपेबल हो रहा था। और ये क्वीन जी वन चाल जो है Magnus Carlsen से मिस हो गई। कार्लसन ने खेला ए थ्री, आनंद जी ने तुरंत फ़ायदा उठाया और खेला queen into B four. Okay, यहाँ पर इन्होंने खेला रुक। अब यहाँ पे भी एक था कि क्वीन इंटू बी फोर इस तरीके से भी मार के खेलते हैं तो ये ब्लैक के लिए डिसेंट पोजीशन है, मतलब थोड़ा स्लाइट बेटर ही है। लेकिन हुआ क्या मैच में, मैच पे इन्होंने खेला रुक एट ई फोर और यहाँ पर आनंद जी ने खेला queen into C five. Finally अब एक्सचेंज किया डी सी फाइव और आनंद जी खेलते हैं यहाँ पर बी ए थ्री। अब क्या है कि इन्होंने पुश किया सी फोर, रुक डी टू, रुक जी वन, और अब जब भी ये रुक नीचे आएगा भी तो यहाँ पर हमेशा नाइट सी थ्री। और दूसरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो ब्लैक को जाने वाला है, ये जो पास्ट पॉन बन गया है ये ही मेन प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। इसके बाद Magnus Carlsen ऑलरेडी बहुत टेंशन में आ गए थे। उन्होंने खेला knight C three, but rook E six, A four किया आनंद जी ने, उन्होंने खेला रुक इंटू जी थ्री, आनंद जी ने खेला knight B five, rook E four यहाँ पर आए तो आनंद जी ने खेला सी थ्री और किंग के लिए भी जगह बना ली, बिशप को भी ओपन कर लिया। उन्होंने खेला रुक एच फोर यहाँ पर। अच्छा, यहाँ पर रुक डी थ्री जो है वो खेलना ही चाहिए था, rook D three pawn D three, but अभी भी चांसेस रहते वाइट के ज़्यादा अच्छे। खैर उन्होंने खेला रुक इंटू एच फोर, आनंद जी ने ए फाइव पुश किया और यहाँ पर कार्लसन जो है ऑलरेडी टाइम में बहुत शॉर्ट हो गए थे। ऑलरेडी पोजीशन जो है ये वाइट के लिए बेटर हो चुकी क्योंकि वो पॉन को रोकना जो है उसके लिए आपको एक रुक कम से कम देना पड़ेगा और ब्लैक के पॉन बहुत स्लो हैं। तो कार्लसन ने यहाँ पे जल्दी से खेला रुक एच वन, लेकिन तब तक जो है वो टाइम ऑलरेडी ख़त्म हो गया था और, और Magnus Carlsen को जो है वो मैच जो है उनको यहाँ पर रिज़ाइन करना पड़ गया, मैच उनको छोड़ना पड़ गया। और यहाँ पर आप देख सकते हो आनंद जी गए और कार्लसन उसके बाद भी सोच रहे थे कि क्या किया उन्होंने इस मैच में।
सो, दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो जो है आपको पसंद आया होगा। Viswanathan Anand जी की लंबे समय बाद कार्लसन पर जीत, कितनी बड़ी बात है कि बावन साल की उम्र में भी वो करंट विश्व चैंपियन को किसी भी फॉरेनर में हरा देते हैं, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। ये वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद।